तो आपका पार्टनर किसी और से प्यार करता है और आप चाहते हो कि आपका पार्टनर किसी और को नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपको प्यार करे, आपके बारे में सोचे। तो आपके लिए तो ये बहुत ही मुश्किल बात आपको लग रही होगी क्योंकि आपने सारे प्रयत्न कर लिए। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा अगर आप ह्यूमन साइकोलॉजी के इस फंडे को समझ गए। ह्यूमन साइकोलॉजी आपको सिखाएगी कि सही तरीका क्या होता है कि किसी व्यक्ति का ध्यान किसी और व्यक्ति से हटाकर अपनी ओर आप खींच सकते हो। दोस्तों, ये एक ऐसा तरीका होता है, अगर कोई इंसान किसी के लिए पागल होता है प्यार में, उसका ध्यान भी आप अपनी ओर खींच सकते हो। ट्रस्ट मी गाइस, ये बहुत ही सक्सेसफुल तरीका है अगर आपने इन सारी चीज़ों को अपने आप में इम्प्रूव कर लिया। हालांकि ये मुश्किल है अपने आप में करना, लेकिन इतना भी मुश्किल नहीं कि आप कर नहीं सकते। थोड़ा सा टफ है, लेकिन आपको इसे ज़रूर ट्राई करना चाहते हैं अगर आप चाहते हो कि आपका पार्टनर किसी और को नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपको प्यार करे। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले मेक श्योर कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है। सबसे पहले आपको इस प्रॉब्लम को समझना चाहिए। देखो, हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने से पहले आपको उस प्रॉब्लम को समझना चाहिए ताकि आसानी से आप उसको सोल्व कर सके। तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि आपका पार्टनर किसी और को प्यार करता है और आप चाहते हो कि वो आपको करने लगे, तो आपको अभी क्यों नहीं कर रहा है, किसी और को क्यों कर रहा है। देखो, इस एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लो कि आप मार्केट में जा रहे हैं फ्रूट खरीदने के लिए। अब आप मार्केट में जाते हो, आप वहाँ पे देखते हो कि आपके पास दो ऑप्शन है, ठीक है। एक अच्छी सी एक दुकान है फ्रूट की, आप वहाँ से भी खरीद सकते हो, और आप देखते हो कि दूसरा ऑप्शन ये है कि सड़क पे कोई रेडी है फ्रूट की, आप वहाँ से भी खरीद सकते हो। तो आपका मन करेगा कि अच्छी वाली दुकान से आप फ्रूट खरीदो। देखो, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, इसी तरह से आपके पार्टनर के पास भी ऑप्शन होते हैं। एक वो पर्सन होता है, एक आप होते हैं। तो आपको लगा कि ये अच्छी दुकान है, यहाँ पे जाना मुझे पसंद है। उसी तरह से आपके पार्टनर को ये लग सकता है कि आपसे वो जो पर्सन है वो उनके लिए एक बेटर ऑप्शन है। और कई बार ऐसा होता कि है कि हमारे पार्टनर के सामने हमसे कोई बेटर आ जाता है, ये जेन्युइन सी बात है। तो अब इस प्रॉब्लम का क्या हम सॉल्यूशन निकालें। देखो दोस्तों, इसका बहुत ही परफेक्ट सॉल्यूशन है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको आपके रिलेशनशिप में नहीं, आपकी पूरी लाइफ में काम आएगा। आपके बिजनेस में, आपके रिलेशनशिप में, या आपकी पूरी लाइफ में जहाँ भी आप इनका यूज़ कर सको, आपको उसे करना चाहिए। देखो, ये बात तो सही है कि आपके पार्टनर को एक पार्टनर की ज़रूरत है। यहाँ पे जो आपका कॉम्पिटिटर है वो आपको बीट कर रहा है क्योंकि उसके पास समथिंग न्यू है, आपसे समथिंग डिफरेंट है। मैं बिजनेस में हमेशा एक बात कहता हूँ, या तो आप सबसे अलग होने चाहिए या आप सबसे बेस्ट होने चाहिए। तो दोस्तों, कई बार ये होता है कि हमारे में बहुत सारी कमियां होती है, हम उनको देखते नहीं, कभी भी उसके बारे में सोचते नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपना रोना रोने लगते कि मेरा पार्टनर मेरे सामने देखता भी नहीं। दोस्तों, हमेशा एक चीज़ याद रखो कि आप हमेशा मार्केट में रहना चाहते हो, वो रिलेशनशिप हो या बिजनेस। जैसे मैंने पहले कहा, हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करो। जितना अपने आप को इम्प्रूव करोगे आप इस गेम में जीतते जाओगे। आपका नहीं, औरों के पार्टनर है वो भी आपकी ओर खींचे आएंगे। यहाँ पे बात ये होती कि हर दिन अपने आप को कैसे इम्प्रूव करें, और ये हमेशा लाइफ टाइम आपको करना होगा। हमेशा देखते जाओ, एक बार आदत लग गई ना अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए तो ये फिर ऑटो पायलट में आपकी लाइफ में होने लगेगा। आपको यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिकली आप नई चीज़ें सीखते जाओगे, इम्प्रूव करते जाओगे, लोगों से सीखोगे और अपने एक्सपीरियंस से अपने आप ही आप सीखते जाओगे और इम्प्रूव करते जाओगे। लेकिन स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा भी अपने आप को हेल्प करना होगा अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए। अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको आज बताता हूँ, वो है बुक्स। अब हो सके उतना रीडिंग करिए, अपनी पसंद की बुक्स आपको पढ़ना शुरू करना है, एक बार स्टार्ट करना है, उसको अपनी हैबिट बनाने। उसके बाद 100% मैं आपको गारंटी दूंगा कि आप में इम्प्रूवमेंट होगा और कमाल का इम्प्रूवमेंट होगा। दूसरी चीज़ होती है, कोई भी क्रिएटिव अपनी हॉबी को आप स्टार्ट कर दे। हो सकता है कि वो कोई बड़ा काम नहीं, लेकिन अपनी छोटी सी हॉबी हो सकती है। जैसे कि आप टिकटॉक में अपना कोई ओरिजिनल कंटेंट देना स्टार्ट करते हो, यूट्यूब पे चैनल बनाते हो, ऐसा कुछ भी, Facebook पे पेज बनाते हो, इंस्टाग्राम पे अपना पेज बनाते हो, तो आपका इंटरेस्ट वाली कोई हॉबी होती है, उनमें अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए स्टार्ट करो, क्योंकि यहाँ भी आप बहुत सारी नई चीज़ें सीखते हो, ठीक है, उसको अपने आप में इम्प्रूव करते हो, और यही सारी चीज़ें होती है ना लोगों को अट्रैक्ट करती है आप में। तीसरी चीज़ है, आप अपने आप को फिट रखने के लिए जिम या योगा स्टार्ट करते हो। दोस्तों सिर्फ और सिर्फ अच्छी बॉडी लोगों को आप में अट्रैक्ट नहीं करती, हाँ अच्छी बॉडी भी लोगों को आप में अट्रैक्ट करती है, लेकिन आप अपने आप को फिट रखने के लिए कितनी मेहनत करते हो, कितने पसीने आप बहाते हो, लोगों को आपका ये एटीट्यूड है ना, उनको आपकी ओर अट्रैक्ट करेगा। ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। चौथी चीज़ जो आपको अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए हेल्पफुल होगी, वो है आपको ये सीखना होगा कि कैसे खुश रहा जाए। यस, कौन सी चीज़ें आपको लाइफ में खुश रखती है, इन चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश करो और वैसी चीज़ें करना स्टार्ट करो। हालांकि अगर आप ये सीख गए ना तो आपकी लाइफ में मानो एक अलग सा अंदाज आ जाएगा, आपका जो नज़रिया होगा ना लाइफ को जीने का वही बदल जाएगा। अगर आप खुश रहना सीख गए ना तो ऑटोमेटिकली लोग आपकी ओर आएंगे, क्योंकि वो आपकी तरह खुश रहना चाहते हैं। पांचवी चीज़, आपकी पर्सनालिटी और आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल होती है उसको इम्प्रूव करने के लिए कोशिश करो, उनके बारे में सीखो, उनके बारे में समझो कि कैसे आप इनको और बेहतर करते जाओगे। देखो दोस्तों, हमेशा से अपने आप को इम्प्रूव करना एक सबसे बढ़िया तरीका होता है कि हमेशा लोगों के दिलो दिमाग में बसे रहोगे आप, कि लोगों के पास ऑलवेज ऑप्शंस होते हैं, तो तुम्हें उनको रीज़न देना पड़ेगा कि वो तुम्हें क्यों पसंद करे। मैंने जैसे पहले बताया कि हमेशा तुम चाहते हो कि तुम उसकी पसंद बनो, तुम उसका प्यार बनो। तो एक बात हमेशा याद रखना कि या तो तुम सबसे बेस्ट होने चाहिए या तो तुम सबसे डिफरेंट होने चाहिए। तो दोस्तों अगर इन चीज़ों को आपने रियल में अपनी लाइफ में इम्प्रूव कर लिया ना, तो I am sure कि जो इंसान किसी और को प्यार करता है ना, तो आपके लिए किसी को भी छोड़ देगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे दोस्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरे साथ Facebook पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे लिंक दे रखे हैं। Thank you so much.